नमस्कार दोस्तों, Computer की इस क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम Computer की मेमोरी से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य कथन है, यानी आपको कुछ गलत कथन दिए हुए हैं, उनमें से सत्य कथन को ढूंढना है। द्वितीयक भंडारण इकाइयों की तुलना में प्राथमिक भंडारण इकाइयों का एक्सेस टाइम तेज तथा भंडारण क्षमता कम होती है, यानी कि सेकेंडरी मेमोरी में जो भंडारण क्षमता है वो ज़्यादा होती है और प्राथमिक जो यानी प्राइमरी जो मेमोरी है उनमें जो भंडारण कैपेसिटी है वो कम होती है और एक्सेस टाइम क्या होता है, ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक भंडारण इकाई प्राथमिक भंडारण इकाइयों का क्रमिक अधिगम सिक्वेंशियल एक्सेस करती है। तो प्राइमरी मेमोरी क्या सिक्वेंशियली एक्सेस करती है डेटा को या रैंडमली? तो हम कहेंगे प्राइमरी रैंडमली करती है, सिक्वेंशियली तो एक ही थी मैग्नेटिक टेप। तो ये कथन तो हो गया गलत, ये सही था और ये गलत। अगला है, द्वितीयक भंडारण इकाइयाँ गैर वाष्पशील नॉन वोलेटाइल भंडारण होती हैं, यानी कि स्थायी होती है। नॉन वोलेटाइल का मतलब क्या हो गया, स्थायी। जी बिल्कुल स्थायी होती है। अस्थायी तो हमारे पास में प्राइमरी है और जिसमें भी रैम है। तो ये दोनों कथन सत्य हैं दोस्तों, ध्यान देना। First and third, option number B इसका राइट आंसर होगा। देखो सिंपल सी बात है, हमने पढ़ा था कि जो सिस्टम के जितने नज़दीक यानी प्रोसेसर के जितने नियर बाई होती है उनका एक्सेस टाइम उतना ही ज़्यादा होता है, लेकिन मेमोरी की जो कैपेसिटी है वो कम होती है। तो सीधी सी बात है, एक्सेस टाइम यहाँ ज़्यादा है और कैपेसिटी क्या है, कम है, क्योंकि ये प्राइमरी और प्राइमरी हमारे प्रोसेसर के बहुत नज़दीक होती है। और सेकेंडरी क्या होती है, प्रोसेसर से दूर होती है, एक्सटर्नल होती है, तो उनका एक्सेस टाइम तो होता है ज़्यादा, लेकिन उनकी जो कैपेसिटी होती है वो होती है बहुत बहुत ज़्यादा। एक्सेस टाइम भी ज़्यादा और कैपेसिटी भी ज़्यादा, यानी बहुत ज़्यादा टाइम लेंगी, कम होता है। यहाँ पर एक्सेस टाइम कम होता है, ये गलत है, यहाँ पर ऑप्शन कम होगा। यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन कम होगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य मेमोरी में प्रयोग में आता है। मेन मेमोरी में हम यूज किसको करते हैं, तो वो है आपका डी रैम। कौन सी है, डी रैम। एस रैम को तो as a cache memory use करते हैं। मेमोरी बस का उपयोग मुख्य रूप से किसके बीच में होता है, तो ये है प्रोसेसर और मेमोरी के बीच में, प्रोसेसर और मेमोरी के बीच में। पृष्ठ प्रतिस्थापित नीति जो कभी-कभी फ्रेम मेमोरी साइज में वृद्धि के कारण अधिक पेज फॉल्ट देती है। तो ये हमारे प्रकार के दो मेथड होते हैं जिनमें हम कहते हैं कि पहले इनपुट बाद में आउटपुट, या पहले पहले आओ पहले पाओ, लास्ट में आओगे पहले पाओगे, इस तरीके के ऑप्शन। तो ये दो तकनीक चलते हैं, एक फीफो, यानी फीफो का मतलब हो गया फर्स्ट इनपुट First output, first output. तो इसका आंसर तो हो गया ये। एक और चलती है यहाँ पर जो होती है लीफो। क्या होती है? लीफो, मतलब लास्ट इनपुट लास्ट इन और फर्स्ट आउट, फर्स्ट आउट। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? लीफो। नेक्स्ट देखिए सॉलिड स्टेट डिस्क स्टोरेज यानी एसएसडी। वर्तमान में आज के टाइम में जो यूज हो रही है वो सबसे ज़्यादा कौन सी हो रही है? हार्ड डिस्क की जगह पर एसएसडी का यूज हो रहा है। और ये बोल रहा है कि चुंबकीय डिस्क की तुलना में एवं चुंबकीय डिस्क की तुलना में तेज होती है। तो यहाँ देखिए कैसी होती है ये? स्थायी स्टोरेज। स्थायी स्टोरेज का मतलब नॉन वोलेटाइल। कैसी? नॉन वोलेटाइल, लेकिन मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में तेज, बिल्कुल सही। इसका ऑप्शन होगा बी, क्योंकि पहले जो होती है हमारी हार्ड डिस्क वो तो कौन सी थी? मैग्नेटिक डिस्क। तो अब हार्ड डिस्क से तेज गति से कार्य करने वाली कौन सी आई है? एसएसडी आई है। तो एसएसडी की स्पीड भी तेज होती है और ये होती भी नॉन वोलेटाइल होती है। निम्नलिखित में से कौन स्टैटिक रैम का गुण नहीं है? मतलब एस रैम के बारे में पूछा है। तो देखिए यह है फ्लिप फ्लॉप से बनी होती है। जी हाँ बिल्कुल, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हमारी फ्लिप फ्लॉप से मिलकर के बनी होती है, हमने लिखा हुआ है। आ, संचालित होने पर रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं होती है। जी बिल्कुल <coughs> ये भी सही है, हमें इसको बार रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं होती है। संचालित होने पर रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। जी बिल्कुल गलत, हम इसको रिफ्रेश कर ही नहीं सकते हैं। डायनामिक रैम की तुलना में अधिक विश्वसनीय है। जी महंगी भी होती है और तेज़ भी है। तो ये तीनों कथन तो सही है, इसका ये कथन गलत है। तो इसका आंसर यही होगा, इसने गलत कथन पूछा है तो राइट आंसर हो गया सी। यही इसके बारे में, एस रैम के बारे में गलत स्टेटमेंट है। डायनामिक रैम में भंडारित सूचनाओं को रिफ्रेश करना जरूरी है। लगातार कहते हैं कि एक सेकंड में हजारों बार हम इसको क्या कर सकते हैं, रिफ्रेश कर सकते हैं। ट्रांजिस्टर और उनकी बनी होती है, लेकिन एस रैम की तुलना में इसकी स्पीड स्लो होती है। नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित में से किसी सेकेंडरी स्टोरेज के एक स्वरूप के तौर पर नहीं माना जाता है, यानी कि निम्न में से कौन सी एक सेकेंडरी मेमोरी नहीं है। तो यहाँ पर देखो हार्ड डिस्क है सेकेंडरी है, ऑप्टिकल है ये भी सेकेंडरी है, फ्लॉपी है ये भी सेकेंडरी है, तीनों मैग्नेटिक डिस्क के एग्जाम्पल हैं। रैम ये हमारी वॉलेटाइल जो कि किसका पार्ट है, प्राइमरी का पार्ट है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, RAM. Question number nine, RAM कहाँ पर स्थित होती है? तो ये हमारी कहाँ स्थित होती है, मदरबोर्ड पर। कहाँ पर लगी होती है, मदरबोर्ड पर लगी होती है दोस्तों। एक हार्ड डिस्क को ट्रैक में विभाजित किया जाता है जिन्हें आप आगे उप विभाजित करते हैं। किसमें करते हैं? तो ट्रैक को सेक्टर्स में बांटा जाता है। किसमें? सेक्टर्स में। और एक सेक्टर की जो कैपेसिटी है वो कितनी होती है, 512 बाइट। एक सेक्टर की कैपेसिटी कितनी होती है दोस्तों, 512 बाइट। यानी हम ये कह सकते हैं किसी भी मैग्नेटिक डिस्क में सबसे छोटा जो पार्ट होता है वो कौन सा होता है, सेक्टर होता है। इनमें से कौन एक अस्थिर मेमोरी है, यानी कि आपके यहाँ पर वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी है। तो वॉलेटाइल में देखो ईपी रोम ये भी नॉन वॉलेटाइल है, हार्ड डिस्क है ये भी नॉन वॉलेटाइल है, एसएसडी है नॉन वॉलेटाइल है। आंसर क्या बच गया, रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये हमारी क्या है, वोलाटाइल है, बाकी सारी नॉन वोलाटाइल है। मेमोरी को उसकी संग्रहण क्षमता के बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम में यानी सबसे कम कैपेसिटी और फिर धीरे धीरे बढ़ते हुए। तो यहाँ पर देखेंगे, देखो हार्ड डिस्क वैसे ही सबसे ज़्यादा होती है, रजिस्टर में सबसे कम होती है। तो यहाँ पर रजिस्टर, रजिस्टर से बड़ी कैसे, कैसे से बड़ी रैम, रैम से बड़ी हार्ड डिस्क। तो यही इसका सही आंसर है, सबसे कम कैपेसिटी, उससे ज़्यादा कैपेसिटी, उससे भी ज़्यादा और सबसे ज़्यादा। तो ये है बढ़ते हुए क्रम में मेमोरी का सीक्वेंस। निम्नलिखित में से विषय का चयन कीजिए, विषम का, निम्नलिखित में से विषम का चयन कीजिए। तो विषम यहाँ पर क्या होगा, देखो ये माउस है, ये रोम है, ये कीबोर्ड है, ये माइक्रोफोन है। तो ये तीनों तो हमारा हार्डवेयर का पार्ट है और वो भी इनपुट डिवाइस का। ये किसका है, सेपरेटली मेमोरी का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रोम। यही हमारा विषम पार्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होता है? सेकेंडरी के लिए पूछा है तो देखो यहाँ पर रैम है, ये भी प्राइमरी है, रोम है, ये भी प्राइमरी है, कैसे ये प्राइमरी है, हार्ड डिस्क जो होता है हमारा ये क्या है, सेकेंडरी है। बूटिंग अनुदेश कहाँ संग्रहित होते हैं? तो बूटिंग का मतलब जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट होते हैं तो हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कंप्यूटर की मेन मेमोरी में लोड हो रहा होता है, तो उसी प्रोसेस को हम किस नाम से जानते हैं, बूटिंग के नाम से जानते हैं। तो और बूटिंग के जितने भी प्रोग्राम्स होते हैं वो सभी हमारे रोम में स्टोर होते हैं। किसमें, रोम में। बूटिंग याद रहे हमारी दो प्रकार की होती है, एक हॉट बूटिंग और एक कोल्ड बूटिंग। जब हम सिस्टम को पहली बार स्टार्ट करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, कोल्ड बूटिंग, और रीस्टार्ट करते हैं तो बोलते हैं हॉट बूटिंग। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, बूटिंग के अनुदेश कहाँ स्टोर होंगे, रोम में स्टोर होंगे। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन electrically erasable programmable read only memory का उदाहरण है? मतलब ये हो गया E E P R O M, E E P ROM. तो ये इसका, इससे हमने दूसरा नाम दिया था फ्लैश रोम, इसी को हमने क्या नाम दिया था, फ्लैश रोम, क्योंकि हम इसमें कितनी भी बार डेटा को रीड और राइट कर सकते हैं, कितनी भी बार डेटा को रीड और राइट जिसमें किया जा सके वो मेमोरी को हम सिंपली फ्लैश के नाम से जानते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, फ्लैश। कैसे मेमोरी को किन दोनों के बीच में कार्य करती है? तो कैसे मेमोरी हमारी रजिस्टर के बाद में लगी होती है, वो भी प्रोसेसर और मुख्य मेमोरी के बीच में। अब मुख्य मेमोरी में यहाँ पर हमारे पास दोनों ऑप्शन में है, रैम और रोम। तो उस दौरान मैंने कहा था जब ऐसा हो तो आप किसको मानेंगे, रैम को, क्योंकि डी रैम ही हमारी मेन मेमोरी होती है और रोम हमारी स्टोरेज मेमोरी में मानी जाती है। कंप्यूटर के संदर्भ में डीवीडी का क्या तात्पर्य है? तो ये होती है डिजिटल वीडियो डिस्क और डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। ऑप्शन देखेंगे यहाँ पर वीडियो ऑप्शन में नहीं तो क्या है, वर्सटाइल। तो आंसर हो गया सी, डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। दूसरा यहाँ पर वर्सटाइल के स्थान पर आप क्या ले सकते थे, वीडियो डिस्क। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर में स्मृति के प्रकार यानी मेमोरी कितने प्रकार की होती है? तो हमें पता है सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है, चिप्स जिनसे बनती है, मैग्नेटिक डिस्क भी हमारे पास में होती है। सर्वर के नाम से कोई मेमोरी नहीं होती, हाँ क्लाउड स्टोरेज होता है लेकिन वो सर्वर को बनाने के लिए होता है, तो ऐसी हमारे पास कोई मेमोरी नहीं होती है। ऑप्टिकल में भी हमारे पास में सीडी और डीवीडी के रूप में मेमोरी होती है। तो यानी वन, टू और फोर, ये तीन प्रकार हमारे पास में मेमोरी के हैं। तो ऑप्शन नंबर सी वन टू फोर ये इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी चुंबकीय डिस्क की स्टोरेज क्षमता किस पर निर्भर करती है? तो मैग्नेटिक डिस्क की स्टोरेज क्षमता उसमें ट्रैकों की संख्या, उसमें सेक्टर की संख्या पर निर्भर करती है। तो देखो सतह के ऊपर बने पर इंच ट्रैकों की संख्या पर, पर इंच में बिट की संख्या पर और सतह पर उपलब्ध सेक्टरों की संख्या पर, तो सभी पर निर्भर करती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। 3.5 इंच फ्लॉपी डिस्क की क्षमता क्या होती है? तो मैंने आपको फ्लॉपी के बारे में तीन साइजें बताई थी। एक तो थी दोस्तों आठ इंची, एक थी आपकी सवा पाँच इंची और एक थी आपकी साढ़े तीन इंची। तो यहाँ पर आपसे पूछा है साढ़े तीन इंची की क्षमता जिसकी होती है एक पॉइंट चौवालीस एम बी, कितनी होती है? एक पॉइंट चौवालीस। और यदि सवा पाँच इंची में पूछे तो ये होती है वन ट्वेंटी एम बी, एक पॉइंट बीस एम बी। और आठ इंची की पूछे तो ये हमारे अलग अलग साइज में आती है, एक सौ, एक सौ साठ अलग अलग में मिल जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा? एक पॉइंट चौवालीस एम बी, यानी option number C is the right answer. Next question देखिएगा, क्लिप बोर्ड नामक क्षेत्र होता है। तो क्लिप बोर्ड जब हम सॉफ्टवेयर पढ़ते हैं तब मैंने कहा था कट कॉपी करने वाला जो टेक्स्ट होता है जब तक आप पेस्ट नहीं करोगे कहाँ स्टोर होता है? क्लिप बोर्ड में। तो क्लिप बोर्ड द्वारा कौन सी मेमोरी का यूज किया जाता है? रैम का, क्योंकि ये वर्किंग के दौरान यूज होने वाली मेमोरी होती है। तो answer A option right answer होगा। सूची का मिलान करना है यहाँ पर वन टू, तो देखिए C C T B, C R T, B R D और कोरल। तो हमारे पास में देखो B R D blue ray disc, ये आपने पढ़ रखा है, मेमोरी का प्रकार है। कोरल की बात करें तो ये हमारा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और सी आर टी की बात करें तो ये हमारा आउटपुट डिवाइस है, मॉनिटर का प्रकार है, कैथोड रे ट्यूब। और ये हमारा सी सी टी वी, ये हमारा क्या है? कैमरा है, वेब कैम, क्या है? वेब कैम। तो ये हमारा इनपुट डिवाइस है। तो इस तरीके से आप इनको मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखो फ्लॉपी डिस्क का आकार सवा पाँच और साढ़े तीन इंच होता है, ये भी सही है। साढ़े तीन इंच की फ्लॉपी डिस्क एक पॉइंट चौवालीस एम बी स्टोरेज की होती है, ये भी सही है। फ्लॉपी डिस्क पर सबसे बड़ा स्टोरेज यूनिट सेक्टर होता है, ये गलत है। सबसे बड़ा नहीं होता है, सबसे छोटा होता है, तो ये ऑप्शन यहाँ पर गलत है। फ्लॉपी डिस्क पर एक ट्रैक में कई सेक्टर बने होते हैं, ये भी सही है। तो हमसे यही पूछा है कि कौन सा कथन गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि सबसे बड़ा सेक्टर नहीं होता है, सबसे छोटा होता है।
बी रैम का उपयोग, तो ये हमारी होती है वीडियो रैम, तो वीडियो और ग्राफिक्स के लिए बनी होती है। तो ये हमने जब डी रैम पढ़ी थी तो उसके टाइप्स में आपको अलग से बताया गया था कि डी रैम के डिफरेंट डिफरेंट प्रकार हो सकते हैं, उनमें कुछ रैमें अलग होती हैं, जिनमें से एक थी बी रैम, फुल फॉर्म है इसकी वीडियो रैम, और ये यूज होती है ग्राफिक्स और वीडियो दोनों के लिए। ई पी रोम आमतौर पर द्वारा उपयोग में लिया जाता है। तो ई पी रोम यानी हमारी थी erasable programmable read only memory, कि यहाँ पर हम डेटा को इरेज तो कर सकते हैं, लेकिन इरेज करने के लिए यहाँ पर हमें ज़रूरत होती है अल्ट्रावायलेट किरणों की, यानी पराबैंगनी किरणों के द्वारा ही हम डिलीट कर सकते हैं, अदरवाइज हम डेटा को फॉर्मेट नहीं कर पाएंगे। तो इसका आंसर क्या होगा, यूवी रेज यानी अल्ट्रावायलेट किरणें, तो यही इसका राइट आंसर होगा। लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस के सिद्धांत के उपयोग को सही ठहराती है। तो लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस के सिद्धांत पर कौन सी मेमोरी काम करती है, ये मैंने आपको बताया कैसे मेमोरी जो रैम से लिए गए ब्लॉक्स को तब तक स्टोर रखती है, तब तक अपने पास होल्ड रखती है जब तक कि प्रोसेसर की जो प्रोसेसिंग है कंप्लीट नहीं हो जाती, तब तक उससे कम रिलेटेड कंप्लीट डेटा अपने पास रखती है। इसलिए इसको बोलते हैं लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस पर कार्य करने वाली मेमोरी, कैसे मेमोरी। डेटा पढ़ने के लिए डिवाइस द्वारा लिए गए समय की मात्रा को क्या कहा जाता है? तो डेटा को, ये हमने जब ट्रैक और सेक्टर के बारे में चर्चा की थी तभी आपको बताया था कि यदि जो रीड राइट हेड है अपना, उसको एक सेक्टर तक पहुंचने में लगा जो समय होता है वो कहलाता है सीक टाइम, लेटेंसी टाइम, और रीड करने में लगा टाइम सीक टाइम, और कंप्लीट को हमने बोला था एक्सेस टाइम। क्या बोला था? एक्सेस टाइम। तो इसका आंसर होगा एक्सेस टाइम। आमतौर पर एक सामान्य सीडी रोम को कितने, यानी सीडी की कैपेसिटी कितनी हो सकती है, तो आपको लिखाई गई है साढ़े छः सौ से सात सौ एम बी, साढ़े छः सौ से सात सौ एम बी, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा छः सौ अस्सी M B is the right answer, option number C. निम्नलिखित में से कौन सा चुंबकीय डिस्क असेंबली का एक हिस्सा है? तो देखो मैग्नेटिक डिस्क में स्पिंडल भी होता है जिसके द्वारा रीड राइट किया जाता है, रीड राइट हेड के साथ में। आर्म भुजा होती है जिससे इसको रखा जाता है, कंट्रोल किया जाता है। तो तीनों ही पार्ट किसके हैं? मैग्नेटिक डिस्क असेंबली के हैं। तो आंसर हो गया ऑल ऑफ दीज. तो ये हमारे क्वेश्चंस मेमोरी के भी कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम चर्चा करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चंस की। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पसंद आए, क्वेश्चन अच्छे लगे तो लाइक और शेयर जरूर करते रहें। धन्यवाद।